हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का selection mentor के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। और मैं विरद आज आप लोगों से Fundamental Rights पर डिस्कशन करूंगा। Fundamental Rights में दो लेक्चर ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं और कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रह गए हैं उन पर हम थोड़ा और डिस्कशन अभी करेंगे। जैसे आर्टिकल नंबर 21 तक कल डिस्कशन हुआ था और आज हम लोग आर्टिकल नंबर 22 पे डिस्कशन करेंगे। आर्टिकल, आर्टिकल 22 बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन रहेगा ये, अनुच्छेद 22 को लेकर के Fundamental Rights के लिए। देखिए यहाँ पर मैं आपको ये क्लियर करते चलता हूँ कि मैं आपको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जब ये पढ़ा रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ तो आपको वन बाय वन आर्टिकल रटने के लिए मैं नहीं कहूँगा, पर आर्टिकल्स के पीछे जो बिहेवियर है या जो उसके पीछे उस आर्ट, जो आर्टिकल का जो बिहेवियर है, यानी किस नेचर में वो आर्टिकल काम करेगा, या फिर उसके लक्ष्य क्या हैं, या फिर उसके विचार क्या हैं, इस पर आपके जो हैं ये प्रश्न पूछे जाते हैं। इसको, इसको आप सही तरीके से लिखेंगे अगर तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे। अनुच्छेद 22 की अगर हम बात करते हैं तो इसमें मुख्य बात कही गई है कि जो व्यक्ति गिरफ्तार हुआ है तो गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति के गिरफ्तारी से संबंधित कुछ संरक्षण है, तो उन संरक्षणों को ध्यान में रखते हुए कुछ नियम बनाए गए हैं। मसलन अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है तो गिरफ्तार करने वाले व्यक्ति को उसकी गिरफ्तारी का कारण बताना होगा, क्यों गिरफ्तार किया गया है। या फिर इसके अलावा कुछ उसके और विशेषाधिकार आते हैं, जैसे कि गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर, 24 घंटे के घंटे के अंदर, 24 घंटे के अंदर निकटतम, निकटतम न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना होगा। तो जब निकटतम न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना है तो यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, प्रस्तुत करना होगा। तो गिरफ्तारी के समय से लेकर के 24 घंटे का समय दिया जाता है, जिसमें मार्ग में जो तय होने वाला समय है, गिरफ्तार करके एक जगह से जब दूसरी जगह ले जाया जा रहा है तो मार्ग में लगने वाले समय को एक्सक्लूड कर दिया जाता है, उसे नहीं माना जाता है, नहीं गिना जाता है इस 24 घंटे के भीतर। मसलन अगर 2 घंटे का समय आपको यात्रा में लग गया है तो आपको 26 घंटे के भीतर, अ, निकटतम न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। लेकिन अब इस गिरफ्तारी वाले नियम और इन सब चीज़ों के कुछ, अ, कह सकते हैं कि, अ, अपवाद हैं। अपवाद जो हैं वो अनुच्छेद 22 के अंतर्गत निवारक नज़रबंदी के अंतर्गत आते हैं। तो इसमें अनुच्छेद 22 से संबंधित एक टर्म आपको मिलेगा, निवारक नज़रबंदी, निवारक नज़रबंदी, नज़रबंदी। और यहाँ से संबंधित आपसे प्रश्न निश्चित रूप से पूछा जा सकता है। तो निवारक नज़रबंदी जो है वो आर्टिकल नंबर 22 के प्रावधानों के अंतर्गत किस प्रकार से है, इसको हम लोग बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे। जैसे कि अगर किसी सामान्य व्यक्ति को जब गिरफ्तार किया जाता है, ठीक है, तो कब गिरफ्तार किया जाता है? उस समय गिरफ्तार किया जाता है जब उसने कोई अपराध किया हो, है ना। जब किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है तो उसे गिरफ्तार किया जाता है। और यहाँ पर कई बार ऐसा भी हो जाता है कि कभी-कभी किसी ऐसे व्यक्ति को भी गिरफ्तार करना पड़ता है जिसने अभी कोई अपराध किया नहीं है, परंतु उसके द्वारा अपराध किए जाने की किसी प्रकार की शंका प्रशासन को होती है। तो ऐसे में जिस व्यक्ति ने कोई गैर कानूनी कार्य करने वाला है, कोई कोई गैर कानूनी कार्य कानूनी कार्य करने की आशंका करने की आशंका पर, तो देखिए गिरफ्तारी जो है ज़्यादातर कब होती है? जब आपने कोई अपराध किया है। जब आपने कोई अपराध नहीं किया है परंतु ऐसा प्रशासन को ये हो रहा है कि आप जो है कोई गैर कानूनी कार्य करने वाले हैं, तो ऐसे में किसी व्यक्ति की जो है वो क्या हो सकती है, गिरफ्तारी की जा सकती है। तो जो गिरफ्तारी के रूल्स हैं उन रूल्स को फॉलो किए बिना भी उसे गिरफ्तार करके जेल भेजा जा सकता है। इसी प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं निवारक नजरबंदी। क्या बोलते हैं? निवारक नजरबंदी। नजरबंदी तो नजरबंदी का मतलब यही हो गया नजरबंद कर देना, किसी से मुलाकात नहीं होगी, और निवारक का मतलब बचाने के लिए। किस चीज़ से बचाने के लिए? वो जो गैर कानूनी कार्य हो रहा है वो ना होने पाए। तो ऐसे में आपको सजा तो नहीं दी जा सकती क्योंकि अपराध तो आपने नहीं किया है, लेकिन निवारक नजरबंदी के अंतर्गत आपको गिरफ्तार जरूर किया जा सकता है। परंतु जिस व्यक्ति ने अपराध किया ही नहीं है उसके अपराध होने की आशंका पर जब आप गिरफ्तार कर रहे हैं तो ये नियम जो है कहीं ना कहीं सरकार के या फिर सरकारी एजेंसीज के ऊपर भी प्रश्न चिन्ह उठाता है कि आप ये कैसे दावा कर सकते हैं कि अगला व्यक्ति कोई गैर कानूनी अपराध करने वाला था। तो इसलिए कुछ प्रोजेक्शंस दिए हुए हैं, कुछ ऐसी चीज़ें दी हुई हैं संविधान में, कुछ इस इस नियम के विरुद्ध गिरफ्तार होने वाली व्यक्ति की सहायता हेतु कुछ नियम दिए गए हैं। जैसे निवारक नज़रबंदी तीन माह से अधिक की नहीं होनी चाहिए, तीन माह से अधिक की नहीं होनी चाहिए, नहीं हो किसी भी स्थिति में। और यदि अगर ऐसा हो, अगर तीन माह से अधिक हो, तो इसके लिए इसकी समीक्षा हेतु, इसकी समीक्षा हेतु क्या होना चाहिए, एक सलाहकार बोर्ड का गठन होगा, सलाहकार बोर्ड का गठन होगा। बगैर सलाहकार बोर्ड के गठन के तीन महीने से अधिक किसी व्यक्ति को इस तरीके से गिरफ्तार नहीं किया जा सकता।
लेकिन अब ये जो पूरा अधिकार है ये सरकार के हाथ में इसलिए दिया जाता है कि कोई असामाजिक तत्व, कोई राष्ट्र विरोधी हरकत ना कर दे, है ना। लेकिन इसी जगह पर हम देखा जाए तो ये विरोधाभास भी दिखाता है कि किसी व्यक्ति के उसके जीवन जीने के स्वतंत्रता के मौलिक अधिकारों को यहाँ पर छीने जाने का प्रयास किया गया है। तो ये जो प्रोविजंस हैं ये आर्टिकल नंबर 22.4 जब आप पढ़ेंगे, आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अनुच्छेद अनुच्छेद 22 खंड 4 और अनुच्छेद 22 खंड 7, इसकी प्रोविजंस को जब आप पढ़ेंगे तो आपको इन सब चीज़ों के लिए कुछ रक्षा हेतु तो कुछ उपाय आपको दिए गए हैं। जैसे अभी अभी मैंने आपको बताया कि तीन माह से अधिक नज़रबंदी नहीं करी जा सकती है, अगर करना होगा तो उसके लिए क्या करना होगा, एक बोर्ड का गठन करना पड़ेगा। इसके अलावा जो व्यक्ति निरुद्ध रखा गया यानी जिसे गिरफ्तार किया गया है, जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है, यहां पर ध्यान रखना है, एक पॉइंट तो मैंने आपको तीन माह वाला बताया है और एक पॉइंट मैं आपको यह बता रहा हूं कि जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है, जिसे गिरफ्तार किया गया है, किया गया है, उसे अतिशीघ्र या यथाशीघ्र, मतलब जितनी जल्दी हो सके यथाशीघ्र निरोध का, निरोध का आधार, आधार संसूचित किया जाए, संसूचित किया जाए। मतलब जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है उसे जल्दी से जल्दी ये बता देना चाहिए कि उसे क्यों गिरफ्तार किया गया है। पर कई बार ऐसी गिरफ्तारी में कोई आवश्यक नहीं है कि उसका ये अधिकार उसे प्राप्त हो, क्योंकि हो सकता है कि इस शक में आपको गिरफ्तार किया गया हो कि आप बहुत ही बड़ा राष्ट्र विरोधी कार्य कर रहे हो या समाज विरोधी कार्य करने जा रहे हो। तो सार्वजनिक हितों का ध्यान में रखते हुए, अगर सार्वजनिक हित के ये विरुद्ध है कि आपको बताया जाए कि आप क्यों गिरफ्तार हुए हैं, तो फिर आपको बताए जाने से इनकार किया जा सकता है। इसके अलावा जो भी व्यक्ति गिरफ्तार किया गया है, जिस व्यक्ति को भी गिरफ्तार किया गया है, उसे अवसर दिया जाएगा। किस चीज का अवसर देना? अवसर देना, ये भी प्रोविजन है, ये अनुच्छेद, अनुच्छेद 22 के अंतर्गत अवसर दिया जाएगा कि वे, वह अपने आप को साबित करे कि वो ऐसी चीजों में लिप्त नहीं था जिसके आधार पर उसे गिरफ्तार किया गया है। ये उसकी शर्तें हैं जो वो पूरी कर सकता है। लेकिन अनुच्छेद 22 के अधीन कोई विधि, जो कुछ भी आर्टिकल नंबर 22 के अकॉर्डिंग जो भी रूल्स या रेगुलेशंस बनाए गए हैं, जो जितनी भी चीज़ें हमने बताई अगर इसका उल्लंघन करते हैं तो जो कुछ न्यायालय कहेगा, इन सब मामलों में अगर कुछ भी हेर फेर होता है तो न्यायालय यानी कोर्ट जो कहेगा उसी की बात जो है वो मान्य होगी, ठीक है ना। अब इसके अगर उद्देश्य देखे जाएं, इस निवारक निरोध कानून के अगर उद्देश्य देखे जाएं तो उद्देश्य क्या है? उद्देश्य ये है कि किसी भी व्यक्ति को संदेह मात्र पर गिरफ्तार तो करा जा सकता है, लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति किसी आतंकवादी घटना को, किसी नक्सलवादी घटना को, किसी दंगे को या किसी असामाजिक घटना को लीड करता है तब ऐसा किया जाएगा। और किसी भी व्यक्ति को बिना कारण से गिरफ्तार कर लेना, बिना अपराध के गिरफ्तार कर लेना, उसकी तो स्वतंत्र स्वतंत्रता का हनन है, लेकिन उसका इस स्वतंत्रता का हनन कब किया जाएगा? जब उसे किसी आतंकवादी, नक्सलवादी, दंगे या किसी अन्य तरीके की चीजों में लिप्त पाया जाए, ठीक है। तो वैसे तो ये काफी ज्यादा कह सकते हैं कि कंट्रोवर्शियल पॉइंट है एक दूसरे के लिए अगर देखा जाए, यानी व्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार और समाज की सुरक्षा दोनों में अगर देखा जाए तो काफ़ी कंट्रोवर्शियल पॉइंट है, लेकिन इसके कुछ और कड़े नियम बना करके इसे अच्छा भी किया जा सकता है, ऐसा किया जाना चाहिए। तो ये अनुच्छेद 22 से संबंधित पॉइंट है जिसे आप अच्छी तरीके से ध्यान रखें, बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। अब हम यहाँ पर जब हम बात कर रहे हैं कोर्ट की, तो कोर्ट से संबंधित एक और पॉइंट यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, और वो जो पॉइंट है वो कुछ इस तरीके का है कि आप लोगों ने आर्टिकल नंबर 32 के बारे में सुना होगा, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। संवैधानिक उपचारों का उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों के अधिकार की जब हम बात करते हैं तो ये आपको आर्टिकल नंबर 32 में मिलते हैं, अनुच्छेद 32 में। और यहाँ से प्रश्न आपसे कई प्रकार के पूछे जा सकते हैं। मसलन भीमराव अंबेडकर जी ने इसे संविधान की आत्मा कहा है, इस कथन का स्पष्टीकरण करिए अनुच्छेद 32 के लिए। तो ये आपसे इस प्रकार का प्रश्न जो है अनुच्छेद 32 के लिए पूछा जा सकता है। इसके अलावा अनुच्छेद 32 में कितने प्रकार की रिटें हैं, उन रिटों से संबंधित कुछ प्रश्न जो हैं हो सकता है, संभावना है कि आपसे पूछ लिया जाए। तो इस प्रकार से अनुच्छेद 32 जो है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है आपके लिए, उसको याद रखना, उसके पॉइंट्स को समझना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो कुछ पॉइंट मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ अनुच्छेद 32 के लिए। जैसा कि आर्टिकल नंबर आर्टिकल नंबर 14 से लेकर के आर्टिकल नंबर 14 से आपके फंडामेंटल राइट्स जो हैं, बेसिक फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो स्टार्ट होते हैं।
और अनुच्छेद 32 के पहले तक जिस प्रकार के भी आपको Fundamental Rights मिले हैं, अगर इनमें से किसी या किन्हीं मौलिक अधिकारों का, मौलिक अधिकारों का हनन हुआ हो, हनन हुआ हो, किसी भी प्रकार के मौलिक अधिकारों का अगर हनन हुआ है तो मौलिक अधिकारों पर चोट मानी जाएगी और मौलिक अधिकारों की इस चोट पर मरहम लगाने का काम, मरहम लगाने का काम कौन करेगा? मरहम लगाने का काम अनुच्छेद 32 के अनुसार सुप्रीम कोर्ट करेगा, जिससे कि ये चोट अत्यधिक तेजी से ठीक हो और व्यक्ति के मौलिक अधिकार उसे वापस प्राप्त हो सकें। बात समझ रहे हैं आप लोग यहां तक? तो इस अन-, इसी चीज के प्रोविजन को लागू करने के लिए अनुच्छेद 32 में सुप्रीम कोर्ट्स को कुछ अधिकार दिए गए हैं। हालांकि सेम यही अधिकार, सेम यही चोट, सेम यही मरहम लगाने का काम अनुच्छेद, अनुच्छेद 226 के अंतर्गत राज्यों के हाई कोर्ट्स कर सकते हैं, पर इसके लिए सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को पांच में से किसी एक प्रकार की याचिका, पांच प्रकार की, पांच प्रकार की याचिका में से किसी एक पर क्या करना होगा, अमल करना हो सकता है या जारी करना पड़ सकता है या कुछ अन्य भी जारी करने पड़ सकते हैं। अब ये पांच प्रकार की याचिकाओं में से पहली याचिका है habeas corpus, H A B E A S, habeas corpus. इसको हिंदी में बोलते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, बंदी प्रत्यक्षीकरण। दूसरी रिट है आपकी mandamus, M A N D A M U S. इसे हम कहते हैं परमादेश, परमादेश। तीसरी रिट है आपकी प्रतिषेध, इसे आप कहते हैं प्रोहिबिशन। उल्टा लिख दिया मैंने, कोई बात नहीं। चौथी रिट है आपकी certiorari, C E R T I O R A R I, certiorari, इसको बोलते हैं उत्प्रेषण। और पांचवी रिट है आपकी Quo warranto, W A double R A N T O, इसको बोला जाता है अधिकार परीक्षा, अधिकार परीक्षा। तो ये वो सारी चीजें हैं, ये रिट नंबर एक, ये दो, ये तीन, ये चार, कोई ज़रूरी नहीं कि इनका सीक्वेंस यही हो। ये पांच प्रकार के रिट्स हैं जो सुप्रीम कोर्ट जारी कर सकती हैं। इनमें से अगर हम सबसे पहले सबसे पहले रिट की अगर हम बात करें, फर्स्ट रिट जो हमारे पास में मिलती है उसके बारे में हम बात करें, ये है हैबियस कॉर्पस यानी बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण अनुच्छेद 22 के संबंध में यदि अगर किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति को सशरीर सशरीर निकटतम न्यायालय के समक्ष, निकटतम न्यायालय के समक्ष 24 घंटे के अंदर, 24 घंटे के अंदर प्रस्तुत किया जाएगा, प्रस्तुत किया जाएगा। जिस भी एजेंसी ने गिरफ्तार किया है उस एजेंसी को 24 घंटे के अंदर, गिरफ्तार होने वाले व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना अनिवार्य है। ठीक है, तो किसी भी व्यक्ति को गैर कानूनी ढंग से गिरफ्तार न करने के संबंध में इसको जारी किया जाता है। कई बार शक्तियों का दुरुपयोग होता है तो उसका दुरुपयोग जो है गिरफ्तार करने वाली एजेंसीज ना कर सकें। और साथ ही साथ इसका लक्ष्य ये भी है कि यहाँ पर न्यायालयों को सर्वोच्च माना गया है। अपराध की सजा देने का अधिकार सिर्फ न्यायालय का है। तो जब न्यायालय कहेगा अभियोजित केवल एक दिन के लिए 24 घंटे के लिए आप जेल में रख सकते हैं किसी को हवालात में, अदरवाइज आपको 24 घंटे के अंदर उस व्यक्ति को प्रस्तुत करना है, और अगर कोर्ट कहेगा तब आप उसे जो है अधिकार पूर्वक जेल में रख सकते हैं। ठीक है, तो ये जो रिट है ये किसी को भी दिया जा सकता है, किसी भी सरकारी व्यक्ति को दिया जा सकता है या किसी भी मतलब किसी भी के भी अगेंस्ट में जारी किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है ना। अगला जो रिट है वो रिट है परमादेश। परमादेश देखिए, बंदी प्रत्यक्षीकरण का मतलब ही यही है कि बंदी को प्रत्यक्ष उपस्थित करना, सशरीर, सशरीर व्यक्ति को प्रस्तुत करना। और जब परमादेश है इसका जो अर्थ है, मेंडमस का मतलब होता है वी ऑर्डर। मेंडमस जो है ये एक लैटिन भाषा का शब्द है, इसका मीनिंग होता है वी ऑर्डर, हम आज्ञा देते हैं, हम आज्ञा देते हैं।
तो कौन आज्ञा देगा जो बड़ा होगा? बड़ा कौन है? न्याय के मामले में केंद्र में सुप्रीम कोर्ट और राज्यों में हाई कोर्ट। तो जो बड़े हैं वही तो आदेश दे सकते हैं, बाकी तो रिक्वेस्टफुल मैनर में बात करेंगे। तो ये आज्ञा देते हैं। तो ये रिट अपने आप में एक आज्ञा है जिसे कोई भी न्यायालय, जिसे कोई भी नहीं, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, ये दो न्यायालय किसी भी सार्वजनिक व्यक्ति को या संस्था को उसके कर्तव्यों के पालन हेतु दिया जाता है। कर्तव्य पालन हेतु किसे दिया जा सकता है? किसी व्यक्तिगत को या किसी संस्था को। ठीक है, ध्यान रखना है, किसी भी व्यक्तिगत या किसी संस्था को यह आदेश दिया जा सकता है। कई लोग ऐसे होते हैं, जैसे आप में से कुछ अधिकारी बन जाएंगे तो कभी ऐसा मत करिएगा कि कई लोग अपना पोस्ट पाने के बाद में रौब झाड़ते हैं और अपनी मर्जी से कार्य करते हैं। आप वहां पर नौकरी करने गए हैं, समाज की सेवा करने गए हैं, तो जो आपके कर्तव्य है उसका पालन करिए, दुरुपयोग ना करिए। इसके खिलाफ आपको रिट दी जा सकती है और वो रिट है परमादेश। इसके अलावा एक रिट है प्रतिषेध। प्रतिषेध का मतलब होता है प्रोहिबिशन, यानी कि मनाही। प्रतिषेध, प्रोहिबिशन, ठीक है, लिखा हुआ है, मुझे लगा लिखा नहीं मैंने। तो प्रतिषेध जो है प्रोहिबिशन, किसी भी चीज को फॉरवर्ड करना, मना करना, मना करना, यहां पे आप लिख सकते हैं मना करना, मना करना, बंद करने का आदेश देना या मना करना, किसी काम को ना करना, इसी को निषेधाज्ञा बोला जाता है। निषेधाज्ञा, इसी को निषेधाज्ञा बोला जाता है, निषेध करना। तो ये काम कौन करता है? ये काम सबॉर्डिनेट कोर्ट्स जो होते हैं, अधीनस्थ न्यायालय जो होते हैं, उनको हाई कोर्ट्स या सुप्रीम कोर्ट्स के द्वारा आदेश दिया जाता है। हाई कोर्ट्स या सुप्रीम कोर्ट जो होती हैं, ये अपने अधीनस्थ न्यायालयों को, अपने सबॉर्डिनेट कोर्ट्स को ये आज्ञा देते हैं और कहते हैं कि अपने अधिकरण के अंतर्गत जो कार्य आता है आप उसे करें, जो कुछ अधिकार क्षेत्र में ना हो, जो अधिकार क्षेत्र में ना हो उसे ना करें। ये प्रतिषेध है।
इसके अलावा उत्प्रेषण, उत्प्रेषण का मतलब होता है किसी को सूचित करना, उत्प्रेषित करना, सर्टी और सर्टिफाई करना, टू बी सर्टिफाइड, सूचित करने का आदेश, सूचित करने का आदेश। किस प्रकार की सूचना? जैसे मान लेते हैं कोई निचली अदालत है, कोई सरकारी अधिकारी है, और कोई निचली अदालत या कोई सरकारी अधिकारी बिना किसी परमिशन के कोई कार्य कर रहा है, तो न्यायालय उसके समक्ष उस विचाराधीन मामले को लेकर उत्प्रेषण करता है, उस मामले को अपने हाथ में ले लेता है और इस प्रकार से जो केस है वो हस्तांतरित हो जाता है। इसको मैं और अच्छी तरीके से आपको बताऊं, किसी भी मामले में जो उच्च न्यायालय होते हैं, उच्च न्यायालय का मतलब हायर कोर्ट से है, उच्च न्यायालय का मतलब हाई कोर्ट से नहीं है, हायर कोर्ट मतलब बड़े न्यायालय, बड़े न्यायालय किसी भी छोटे न्यायालय से उसके किसी भी केस को टेक ओवर कर सकते हैं, उसे हैंड ओवर कर सकते हैं अपने ओर, और कह सकते हैं कि ये आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं है, मेरे अधिकार क्षेत्र में, मैं इसका न्याय करूंगा। तो सूचित करके अभिप्रेषित कर लेते हैं अपनी तरफ उस चीज़ को, उस न्याय, जैसे आपने बाबरी मस्जिद विवाद में भी देखा होगा, इस तरीके की चीज़ें हुई थी। बड़े न्यायालय छोटे न्यायालयों से केस को क्या करते थे, अपने पास ले लेते हैं और वो उसको सॉल्व करते हैं। और इस प्रकार की चीज़ें आपको उत्प्रेषण में देखने को मिलती हैं। और अधिकार परीक्षा, लास्ट में आपका अधिकार परीक्षा है, अधिकार परीक्षा, इसका मतलब होता है कि जिस पद पर आप बैठे हैं, वो चाहे कोई व्यक्ति हो, चाहे कोई भी किसी प्रकार का कोई व्यक्ति है, अगर कोई व्यक्ति किसी पद को धारण किए और न्यायालय को लगता है कि ये गैर कानूनी तरह से उसने जो है पद को धारण किया है, तो न्यायालय सबसे पहले उसे रिट जारी करके पूछेगा कि तुम खुद बताओ कि तुम इस पद पर कैसे हो, क्यों बैठे हो। हो सकता है किसी को अतिरिक्त पदभार दिया गया हो, न्यायालय को तो जानकारी है इस पद का व्यक्ति केवल ये काम कर सकता है, ये दूसरा काम कैसे कर रहा है, तो हो सकता है कि उसे जो है अतिरिक्त पदभार दिया गया हो, तो उसे स्पष्ट करना पड़ेगा कि कोई काम वो क्यों कर रहा है। और ये प्रश्न पूछने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को है। तो इस तरीके से ये पांच याचिकाएं हैं। अब भीमराव अंबेडकर जी ने इसे आत्मा क्यों कहा है? मान लेते हैं किसी को कोई अधिकार दिया गया, अब वो अधिकार तो संविधान ने, कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है, मान लेते कोई भी अधिकार किसी व्यक्ति को मिलना चाहिए था परंतु वो नहीं मिला, इस व्यक्ति को वो अधिकार नहीं मिलना चाहिए था, कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा है कि तुम्हें अधिकार मिलेगा, लेकिन ये कह रहा है कि हमको नहीं मिला है, तो ये कहाँ जाए? तो ये जाएगा सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट डायरेक्ट। उसे दुनिया भर के कोर्ट्स का पालन नहीं करना है, सेशन कोर्ट से शुरुआत नहीं करेगा, सीधा पहली अदालत में चला जाएगा, सीधा इस मामले को तुरंत सुना जाएगा। तो आप इससे समझ सकते हैं कि मौलिक अधिकारों की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है। तो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास वो सीधा जाएगा और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट इसमें तुरंत एक्शन लेते हुए उसके उस अधिकार को वापस करने की कार्रवाई करेंगे। अगर ये ना करें तो इस व्यक्ति का यह मौलिक अधिकार क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। और किसी भी व्यक्ति के मौलिक अधिकार के समाप्त हो जाने के बावजूद भी अगर उस देश का संविधान जिंदा है तो ये कुछ और नहीं, असंभव सी बात है। संविधान किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों को मार करके जीवित नहीं रह सकता। यानी अगर संविधान को जीवित रहना है तो उस व्यक्ति के मौलिक अधिकार उसे देने ही होंगे और इसकी रक्षा करने का काम सुप्रीम कोर्ट को सौंपा गया है। इसका मतलब ये मौलिक अधिकार कहीं ना कहीं संविधान की आत्मा की तरह काम कर रहे हैं। शरीर को जीवित रहना है तो आत्मा का वास उसमें आवश्यक है। अगर आत्मा का वास उसमें नहीं होगा तो शरीर रहेगा लेकिन मृत हो जाएगा। और आत्मा को चोट लग रही है तो क्या करना पड़ेगा? उसको जो है उसको दवा दी जाएगी। और ये दवा कौन देगा? सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। अनुच्छेद 32 को इसीलिए संविधान की आत्मा कहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। तो ये मौलिक अधिकारों के बारे में मैंने आपको बताया। मैंने आपको ये भी बताया कि मौलिक अधिकार जो हैं वो आत्यंतिक नहीं हैं, उनकी सीमाएँ हैं। पहले ही लेक्चर मैंने आपको बताया था। निर्बंध काम नहीं करती हैं, करें नेचर तो उनका निर्बंधन है लेकिन काम निर्बंधन नहीं है, उनकी सीमाएँ हैं, उन्हें सीमा के अंदर रहना पड़ेगा। किसी भी प्रकार से आप राष्ट्र का अहित करके मौलिक अधिकारों को नहीं बचा सकते हैं। मौलिक अधिकारों को बचाना है तो राष्ट्रहित के आधार पर ही बचाया जा सकता है और किसी के किसी प्रकार के मौलिक अधिकार से अगर राष्ट्रहित को दिक्कत हो रही है तो उससे उस मौलिक अधिकार को छीना जा सकता है। कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने हेतु ऐसा आवश्यक है, ऐसा किया जा सकता है। तो ये मौलिक अधिकारों से संबंधित जो लेक्चर्स थे वो मैंने आप आपको समाप्त किए हैं। अगली क्लास में हम लोग डिस्कशन करेंगे जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, सॉरी डीपीएसपी जो हैं उन पर डिस्कशन करेंगे, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, और फिर फंडामेंटल ड्यूटीज़ की तरफ बढ़ेंगे। तो दोस्तों सभी लोग लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। सबसे रिक्वेस्ट है कि सभी लोग लाइक और शेयर ज़रूर करें। और हर एक व्यक्ति से निवेदन है कि वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। सभी व्यक्तियों से निवेदन है कि आप सब लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और जो ये मैं बातें आपको बताता हूँ, इसको आप लिखने का प्रयास करें, इसको कहीं ना कहीं लिखें, लिख लिख करके प्रैक्टिस करें। जैसे मैं लिख लिख करके आपको समझा रहा हूं, आपने इसको सुन लिया, सुनने के बाद चिंतन कर लिया, चिंतन करने के बाद स्वयं में लिखिए, आपको समझ में आएगा कि आपके सर जो आपको पढ़ा रहे हैं उनको कितनी मेहनत लगी होगी इस लेक्चर को बनाने में। अगर आपको पढ़ने में इतनी समझ में, मतलब मेहनत समझ में आ रही है तो, और अगर मेहनत समझ में आए और अगर आपके पास में स्थिति ठीक हो तो आप उसका कुछ ना कुछ भुगतान यहाँ पर कर सकते हैं स्वेच्छा से। तो आज की क्लास में इतना ही, धन्यवाद।